Hello and welcome back to all dear students, welcome to CAREER PLANET ShellyMam। मैं आपकी केमिस्ट्री मेंटोर और चैप्टर हम कंटिन्यू कर रहे हैं थर्मोडायनामिक्स। ठीक है, थर्मोडायनामिक्स में एक सेकंड मार्कर ढूंढ लूँ मैं। हम्म, थर्मोडायनामिक्स में पिछली क्लास में क्या पढ़ा था? पिछली क्लास में मैंने आपको सिखाया था वर्क डन, किया गया कार्य। अब वर्क डन चाहे सिस्टम करे चाहे सिस्टम पे हो, मैंने कहा था हम अपने आप को सिस्टम कंसिडर करेंगे और सिस्टम काम करेगा तो वर्क डन नेगेटिव कर देना, और सिस्टम पे काम होगा तो वर्क डन पॉजिटिव कर देना। फॉर्मूला सिखा दिया था मैंने आपको। एक तो फॉर्मूला था हमारा W equals to minus P delta V, और दूसरा क्या था, work done in reversible process minus two point three zero three N R T log base ten V two by V one. Simple ही था, कोई बहुत बड़ी बात तो है नहीं। तो हमने कहा हाँ भाई, थर्मोडायनामिक प्रोसेस में ऊष्मा गति की प्रक्रम में किया गया कार्य वो हमने सीखा है ना, वर्क डन हमने सीख लिया था। आज हम पढ़ने वाले हैं फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, ऊष्मा गतिकी का प्रथम नियम, जिसको हम फ्लोट भी लिखते हैं, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स। ठीक है, तो फर्स्ट लॉ क्या है? तो देखो थर्मोडायनामिक्स फर्स्ट लॉ कॉन्सेप्ट ये जो दिया था रॉबर्ट मेयर और हेल्महोल्ट्ज, वैज्ञानिकों के नाम है, नाम तो यही रहेंगे। ठीक है, अब पहला जो नियम है बच्चे, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम, ये एनर्जी कंजर्वेशन, ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है। आई बात समझ में? थर्मोडायनामिक्स फर्स्ट लॉ, ऊष्मागतिकी का पहला नियम एनर्जी कंजर्वेशन को फॉलो कर रहा है, ऊर्जा संरक्षण, ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है, based on energy conservation law. ठीक है भाई, है क्या, क्या है ऊष्मागतिकी का पहला नियम? ठीक है, क्या है अभी पहला नियम समझाओ क्या है। तो हम कहेंगे ऊष्मागतिकी का पहला नियम कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपल सिंपल सी बात है। देखो डेली लाइफ की बात करें, हम केमिस्ट्री को अपनी डेली लाइफ से पसंद करते हैं, वैसे ही पढ़ना अच्छा लगता है हमें, है ना। तब कौन बड़े ऊष्मागतिकी, पहला नियम, शून्य नियम, द्वितीय नियम, अरे सिंपल सी बात करो। मान लो कि तुम्हारी रेगुलर डाइट है कि भाई मैं रोज चार चपाती खाता हूँ, है ना, चार रोटी खाता हूँ, चार चपाती खाता हूँ, चार ब्रेड खाता हूँ, जो भी, ठीक है, और चार रोटी खा के और मैं दो किलोमीटर दिन भर में चलता हूँ। मेरी इतनी डाइट है कि मैं चार रोटी खाऊँगा और मैं दो किलोमीटर चलूँगा, ठीक है। अब हुआ क्या कि चार रोटी आपको चार, आ, आपकी चार रोटी आपको दो किलोमीटर चलने की एनर्जी दे रही है ना, तो मेरा बैलेंस हो जाता है, जितना मैं खाता हूँ उतना मैं चल लेता हूँ, अब बराबर, ठीक है। अब किसी दिन क्या हुआ कि तुमने छह रोटी खा ली, ओके कोई बात नहीं, लेकिन चले तो तुम दो किलोमीटर ही, तो क्या ये बात तो है, खाई तो मैंने छह रोटी, चला कितना दो किलोमीटर, तो बाकी की दो रोटी की एनर्जी तो क्या हमारी बॉडी में सेव हो जाएगी, उसमें क्या है, है ना भाई, आदमी मोटा पतला हर तरह का होता है, चार दिन खाना नहीं खाया तो मर थोड़ा ना जाते हैं। आपके अंदर जो एनर्जी स्टोर है वो एनर्जी काम कर रही होती। तो भाई पहले तो ये था कि मैं चार रोटी खाता था, दो किलोमीटर चलता था, बराबर हो गया। अब क्या हुआ कि मैंने एक दिन छह रोटी खा ली और चला तो मैं दो ही किलोमीटर, तो जो एक्स्ट्रा रोटी है ना, दो रोटी एक्स्ट्रा खाई, उसकी एनर्जी तो मैं कहूँगी वो मेरी बॉडी में स्टोर हो गई, यानी मेरी आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि हो गई। कल मत देना, दो रोटी कम दे देना, मैं चला लूंगा क्योंकि मेरे पास तो आज स्टोर है, ठीक है। अगले दिन मैंने तुम्हें चार रोटी की जगह पे आज दो रोटी खानी और दो किलोमीटर चलना है, तो तुमको क्या चार रोटी में दो किलोमीटर चलता था, ये तो दो में दो चला रहे हैं, कोई बात नहीं, बाकी की दो की एनर्जी, तो मेरी बॉडी में जो एनर्जी स्टोर है, है ना, आपकी बॉडी में जो एनर्जी स्टोर है वो काम में ले लो, और तो क्या ही है। तो हम कहेंगे हाँ, तो मतलब एक नई चीज आ रही है, है ना। अगर इसको मैं थर्मोडायनामिक कॉन्सेप्ट पे लेके समझूं तो मैं सिस्टम को हीट दूंगी, वो काम करेगा, है ना। मतलब मान लो कि मैंने क्या किया, आ, सिलेंडर में गैस भर दिया, ऊपर पिस्टन लगा दिया, मैं उसको गर्म करना शुरू किया, तो अगर मैं उसको गर्म करना शुरू करूंगी, हीट प्रोवाइड करूंगी, तो ऑब्वियस है गैस का प्रसार होगा, है ना। तो बात तो सही है, गैस का प्रसार होगा, गैस ऊपर उठेगी, गैस काम कर रही है, तो हीट सप्लाई कर रही हो तो हीट को मैंने वर्क में कन्वर्ट कर दिया, है ना। तो हम कहेंगे हाँ बात तो सही थी कि अगर आप एनर्जी दोगे तो काम करेगा और एनर्जी लॉस करवा दोगे उसका तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ एक नई टर्म आ रही है, अभी तक तो कट टू कट चल रहा था, चार रोटी दे दो और दो किलोमीटर चला लो। अब आप कह रहे नहीं मैं तो कम ज्यादा करूंगा, एक दिन दो रोटी दूंगा, एक दिन छह दूंगा। तो आप हमारी इंटरनल एनर्जी के साथ क्या कर रहे हैं, छेड़छाड़ कर रहे हैं, आप आंतरिक ऊर्जा की बात कर रहे हैं। तो फर्स्ट लॉ है ना, एनर्जी कंजर्वेशन लॉ है, बात सब ठीक है, भाई जितना दोगे उतना हम काम कर लेंगे, बच जाएगा तो हमारी आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि हो जाएगी, और कम पड़ेगा तो हम अपनी इंटरनल एनर्जी को खर्च करके और आपका काम कर देंगे। बात इतनी सी है। लेकिन यहाँ हम एक नए टर्म की खोज कर रहे हैं और वो नया टर्म थर्मोडायनामिक्स का फर्स्ट लॉ आपको आंतरिक ऊर्जा का ज्ञान देता है, है ना। एक नए टर्म की बात करता है, आंतरिक ऊर्जा, इंटरनल एनर्जी। आई बात समझ में? अब बच्चे इंटरनल एनर्जी है ना, हम कोई भी सिस्टम की एग्जैक्टली नहीं बता सकते कि इसकी आंतरिक ऊर्जा इतनी, आंतरिक ऊर्जा इतनी है ना, भाई मेरे अंदर कितनी एनर्जी है, मैं कितना किलोमीटर चल सकती हूँ, वो मैं नहीं बता सकती हूँ। आई बात समझ में? किसी भी गैसेस निकाय की, किसी भी गैसेस सिस्टम की या कोई भी सिस्टम की एनर्जी, इंटरनल एनर्जी हम नहीं बता सकते, हम सिर्फ चेंज बता सकते कि मान लो मैंने चार दिन खाना खाया ही नहीं है और मैंने काम बराबर किया है, तो मुझे पता है मेरे सिस्टम की इंटरनल एनर्जी जो है वो कम हो चुकी है, है ना। अब मैं दस दिन खाना नहीं खाऊं या मैं बीस दिन खाना नहीं खाऊं, मैं कितने दिन सर्वाइव कर पाऊंगी, इसकी एग्जैक्ट कैलकुलेशन नहीं, कि बीस दिन खाना खाने में आदमी जी जाए, इक्कीस इक्कीस दिन आ, मतलब जी ले तो, या पंद्रह दिन में ख़त्म हो जाए तो, तो वो कैलकुलेशन नहीं है हमारे पास। तो इंटरनल एनर्जी समझ गए हो ना तुम, मेरी बात समझ रहे हो? इंटरनल एनर्जी एग्जैक्ट मैं नहीं बता सकती, मैं खाली इसमें चेंज बता सकती हूँ, ठीक है। अब देखो आंतरिक ऊर्जा को हम या तो ई से दर्शाएंगे या यू से दर्शाएंगे, है ना। यहाँ थोड़े बच्चे उलझ जाते हैं, कभी ई लिखते हो कभी यू लिखते हो, दोनों ही लिखूंगी, जहाँ जो जरूरत पड़ेगी वो लिखेंगे। ई भी ठीक है यू भी ठीक है, है ना। लेकिन आंतरिक ऊर्जा क्या है, तो हम कहेंगे ये तो स्टेट फंक्शन है। स्टेट फंक्शन क्या कहता है, अवस्था फलन, कि भाई आप सिर्फ फाइनल और इनिशियल ही बता सकते हो कि आपने चार रोटी दी, मैं दो किलोमीटर चल सकता था, कल आपने मुझे छः दे दी और चलाया तो दो किलोमीटर, तो मेरी आंतरिक ऊर्जा बढ़ गई, तो मैं डिफरेंस बता सकता हूँ बढ़ी कितनी। और उसके बाद आपने दो ही रोटी दी और फिर दो किलोमीटर चलवा दिया तो मेरी आंतरिक ऊर्जा खर्च हो गई, तो मैं उस कमी को कैलकुलेट कर सकता हूँ। मतलब मैं इनिशियल और फाइनल की बात कर सकता हूँ, एग्जैक्ट डेटा की बात नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं। तो बच्चे इंटरनल एनर्जी या तो डेल्टा ई या क्या होगा डेल्टा यू, तो ये अवस्था फलन है। मतलब आप सिर्फ डिफरेंस की बात करोगे, आप सिर्फ ये बताओगे फाइनल माइनस इनिशियल, है ना, डेल्टा यू निकालो तो देखो ऐसे भी लिख सकते हो U final minus U initial. अब आप कहोगे तो आपने अपने सिस्टम के हिसाब से समझा दिया कि हाँ इतना खाना खाया, इतना काम किया, इतनी आपकी बॉडी में स्टोर हो गई। थर्मो में कैसे अप्लाई करेंगे? थर्मो में हम पढ़ क्या रहे हैं, गैसीय निकाय पढ़ रहे हैं, है ना। गैसीय निकाय में हमने क्या कहा था, पीवी वर्क पढ़ रहे हैं, या तो गैस का प्रसार होगा या गैस संपीड़ित होगी, यही तो बात है। हीट तुम सप्लाई कर रहे हो जो है ही सही क्यू ऊष्मा, या तो हम दे रहे हैं या सिस्टम बाहर छोड़ रहे हैं, इतनी बात है, है ना। तो क्यू भी है, डब्ल्यू भी है और इंटरनल एनर्जी में परिवर्तन डेल्टा ई भी है। आगे बात समझें। अब गैस की इंटरनल एनर्जी कैसे, तो गैस की इंटरनल एनर्जी जो है, गैस शांत बैठेगी क्या? क्या एक सिलेंडर में गैस भरी है, आराम से बैठी है, सो रही है? नहीं, ठोस पड़ा है तो हाँ ठोस तो स्थिर है, सो रहा है, कोई टेंशन नहीं। लिक्विड तो कहेंगे नहीं, थोड़ा बहुत मूवमेंट तो है, लेकिन गैस तो गैस तो शांत ही नहीं बैठेगी। तो जो शांत नहीं बैठेगी मतलब गति करेगी। तो गैस की आंतरिक ऊर्जा से तात्पर्य गैस की काइनेटिक एनर्जी से है। आई बात समझ में? कोई कहे गैस की इंटरनल एनर्जी से क्या समझते हो, ये क्या नया टर्म लेके आए हो, आंतरिक ऊर्जा। आंतरिक ऊर्जा क्या होती है? आंतरिक ऊर्जा तो भाई गैसीय सिस्टम की बात करो तो गैसीय सिस्टम की इंटरनल एनर्जी, गैसीय तंत्र की आंतरिक ऊर्जा सदैव उसकी काइनेटिक एनर्जी से रिलेटेड है, उसकी गतिज ऊर्जा से संबंधित है।
आई बात समझ में? अब भाई गैस का जो मॉलिक्यूल है, गैस के अणु हैं, परमाणु हैं, अब वो क्या करते हैं? तो हम कहेंगे सीधे सीधे चलते हैं। तो बच्चे सीधे चलने को बोलते हैं ट्रांसलेशनल एनर्जी, है ना। अगर तुम सीधे सीधे जा रहे हो, मैं तो रास्ते पे जा रहा था, तो वो ट्रांसलेशनल एनर्जी सीधे सीधे है, ठीक है। फिर नहीं मैं तो लड़की घुमा रहा था, ऐसे रोटेशनल, तुम रोटेशन कर रहे हो तो गैस के अणु तो घूमते ही है ना, तो भाई वो रोटेशनल एनर्जी है, ठीक है। तो रोटेशनल एनर्जी। फिर तो तुमको मिर्ची लगी तो मैं क्या करूँ, मिर्ची लगी तो वाइब्रेट हो गया, पानी पूरी वगैरह खा ली तो थोड़ा वाइब्रेशन हो गया बॉडी के अंदर, तो वाइब्रेशनल एनर्जी भी है, ठीक है। बात तो सही है, है ना। भाई गैस के अणु क्या करते हैं, क्या सीधे सीधे ही चलते हैं? तो तुम कहोगे नहीं, हम ही नहीं चल रहे हैं, हम भी अपने गाना गा रहे हैं तो उसमें हम तीन तरह की गति दिखा रहे हैं, हम सीधे भी चल रहे हैं ना, हम गोल गोल भी घूम रहे हैं, रोटेशन भी कर रहे हैं और हम वाइब्रेशन भी कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ये उसके अलावा भी होती है ना nuclear energy, atomic energy, binding energy, दो अणु आपस में जुड़े हुए, बहुत सारी एनर्जी है। लेकिन मोटे तौर पे कहें तो भी हम कहेंगे अच्छा ठीक है कि अगर कोई पूछे कि सिस्टम की आंतरिक ऊर्जा से क्या समझते हो, तो सिस्टम की इंटरनल एनर्जी मतलब गतिज ऊर्जा, काइनेटिक एनर्जी। क्या तुम्हें मेरी बात समझ में आ रही है? मैं तुम्हें प्रश्न तुम चैप्टर पढ़ा रही हूँ ऊष्मागतिकी, थर्मोडायनामिक्स, उसमें मैं तुम्हें पढ़ा रही हूँ ऊष्मागतिकी का पहला नियम जो कि दिया था रॉबर्ट मेयर और हेल्महोल्ट्ज ने। ये लोग कह रहे हैं कि भाई ये नियम ऊर्जा संरक्षण का नियम है। अब ऊर्जा संरक्षण का नियम तो सबको पता है, ऊर्जा को न तो उत्पन्न किया जा सकता है, ऊर्जा को न तो नष्ट किया जा सकता है, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है। ये छठी सातवीं में पढ़ा, ठीक है, बात तो सही है। एनर्जी हम क्रिएट नहीं कर सकते, हम खाना नहीं खाएंगे तो हम ज़्यादा टाइम तक काम नहीं कर पाएंगे, सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, है ना। एनर्जी हमें एक्सटर्नल सोर्स से लेनी पड़ेगी, ठीक है। एनर्जी को हम डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते, मतलब हम खाना खाते जाएं खाते जाएं खाते जाएं और काम ना करें तो फिर हम फैलते जाएंगे, एनर्जी हमारी बॉडी में स्टोर हो जाएगी, ठीक, बात तो सही कह रहे हैं। तो ना तो उत्पन्न कर सकते हैं ना नष्ट कर सकते हैं, एक रूप से दूसरे रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो भाई हम जो खा रहे हैं उसका काम भी तो कर रहे हैं, आई बात समझ में, है ना। तो हम अगर किसी तनख्वाह उठा रहे हैं, कहीं से हम सैलरी उठा रहे हैं, तो भाई काम भी तो करके दे रहे हैं। Energy neither be created nor be destroyed. एक फॉर्म से आप पैसे के फॉर्म में दे रहे हो, हम वर्क के फॉर्म में उसको कन्वर्ट कर रहे हैं, और तो क्या है, लेन देन चल रहा है। तो क्या ऊष्मा गति का प्रथम नियम तो पूरी दुनिया में ही चल रहा है। सुबह आदमी काम पे निकल रहा है, है ना, और शाम को काम से वापस आ रहा है, तो एनर्जी उसने पैसे के फॉर्म में दी, उसने काम के फॉर्म में दी और कन्वर्ट हो गया, ठीक है, सुबह से शाम हो गई, तो बात तो सही है, ठीक है। अब गैसीय निकाय, ऊष्मागतिकी में बताओ भाई, दुनियादारी थोड़ा ना पढ़नी है, तो ऊष्मागतिकी में गैसीय निकाय में भी सेम नियम अप्लाई होगा। हम एक नया टर्म पढ़ने वाले हैं, आंतरिक ऊर्जा, इंटरनल एनर्जी। गैस की इंटरनल एनर्जी, गैस की आंतरिक ऊर्जा उसकी गतिज ऊर्जा से संबंधित होती है। भाई उसमें हमें गति के अलावा कुछ समझ में आता नहीं। मैं हम कहेंगे सामने वाला टीचर है, तो एक दिमाग में आता है यहाँ टीचर है तो ये पढ़ाएगा, अच्छा पढ़ाएगा, बुरा पढ़ाएगा, पकाएगा, कुछ भी करेगा, पर वो पढ़ाएगा, वो तो ज्ञान ही देगा और कुछ नहीं करेगा। ये तो इमेजिन नहीं कर सकते ना, हाँ, बढ़िया डांस करता होगा, कर भी सकता है, लेकिन फिलहाल वो टीचर है, डांसर नहीं है, तो वो पढ़ाएगा, ये चीज़ आ रही दिमाग में। सिमिलरली अगर गैसियस सिस्टम है तो गैस बैठेगी तो नहीं, कंटिन्यूअसली मूव करेगी, तो लगातार गति करेगी, मतलब मुझे तो एक ही एनर्जी दिख रही है और वो है गतिज ऊर्जा। अब वो सीधी चले रेखीय गति, है ना, वो घूर्णन करे घूर्णन गति, अब वो कंपन करे तो कंपन गति, नाभिकीय ऊर्जा, है ना, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन को अट्रैक्ट करके रख रहे हैं, प्रोटॉन प्रोटॉन का आकर्षण दिखा रहे हैं, तो उसकी न्यूक्लियर एनर्जी, आपस में अगर अणु हैं, दो परमाणु बंधे हुए हैं, तो उसकी बाइंडिंग एनर्जी, बंधन ऊर्जा, परमाणुवीय ऊर्जा, आणविक ऊर्जा, ऑल टाइप ऑफ एनर्जी जो है वो इंटरनल एनर्जी होती है। जैसे हम मोटे तौर पर इतनी सारी एनर्जी तो कोई कैलकुलेट नहीं करने बैठे, फिर गैस कोई ऐसा तो है नहीं कि एक ही अणु है, बहुत सारे अणु हैं, तो एक ही अणु का तो कैलकुलेशन वैसे भी पॉसिबल नहीं है, तो हम सिंपल काइनेटिक एनर्जी से काम चला लेंगे। तो अब आगे मैं तुमसे सवाल पूछूँगी कि लो आंतरिक ऊर्जा क्या है, तो तुम्हें बताना, अच्छा आंतरिक ऊर्जा मतलब आप गतिज ऊर्जा की बात कर रहे हो, बोलने में अच्छा लगता है, हाँ इंटरनल एनर्जी, आंतरिक ऊर्जा है वही गतिज ऊर्जा, और गति किस तरह की है वो तुम समझ गए, गाना सुना दिया मैंने तुम्हें, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब चलते हैं थर्मोडायनामिक्स का फर्स्ट लॉ क्या कह रहा है, तो ये कह रहा है कि देखो ऊर्जा संरक्षण नियम पर आधारित है। ओहो बहुत बढ़िया, ऊर्जा ना तो उत्पन्न कर सकते हैं ना ही नष्ट कर सकते हैं, एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित कर सकते हैं, सुबह से शाम ये तो करते हैं। फिर एक ऐसी शाश्वत गति मशीन, शाश्वत कंटिन्यूअस है ना, प्रीपैचुअल मोशन मशीन है ना, हम ऐसी कोई मशीन नहीं बना सकते जो बिना ऊर्जा व्यय किए बिना, बिना ऊर्जा व्यय किए कार्य प्राप्त कर सके, जिससे हम एनर्जी तो हम दे ही नहीं और वो बेचारी काम ही करती रहे। ऐसा पॉसिबल है क्या कि हम घर में ऐसी मेड लिया है, ऐसा सर्वेंट लिया है, तो सैलरी तो दे ही नहीं, वो काम ही करता रहे, और सैलरी ना दे तो खाना भी नहीं देना है, सैलरी भी नहीं देंगे, खाना भी देंगे, कंटिन्यूसली काम कर ले, है ना। या मैं क्या ऐसी गाड़ी बना सकती हूँ जो पेट्रोल तो पिए ही नहीं पर चलती रहे, तो तुम कहोगे मैडम डीजल से चला लो, एनर्जी नहीं देनी है, है ना, बिना ऊर्जा व्यय किए ना तो तुम उसको पेट्रोल दोगे तो तुम उसको डीजल भी नहीं दोगे, तो तुम उसको है ना अल्कोहल भी नहीं दोगे, फिर तुम उसको नाइट्रोजन भी नहीं दोगे, किसी तरह के फ्यूल वाली कोई सीएनजी नहीं देनी है तुम्हें, एलपीजी नहीं देनी है तुम्हें, कोई भी एनर्जी सोर्स नहीं देना है, है ना। तुमको हवा से चला लो तो नहीं, वो भी नहीं देना है, पानी से चला लो तो नहीं, तुम्हें वो भी नहीं देना है, तुम अपनी कोई खोज करके नया फ्यूल बना दो तो नहीं देना, कुछ नहीं है, उसका टंकी खाली होनी चाहिए, वो लगातार चलनी चाहिए। तो तुम लगे मजाक चल रहा है क्या, तो ये मजाक ही तो पहला नियम है कि भाई आप ऐसा नहीं कर सकते, तो, तो हमें पता है ना। तो वो यही तो कह रहा है कि आपको सब कुछ पहले से पता होता है, हम तो सिर्फ आपको बता रहे हैं कि देखो आपको पता है। तो एक ऐसी शाश्वत गति मशीन, प्रीपैचुअल मोशन मशीन का निर्माण हम नहीं कर सकते जिसमें एनर्जी तो स्पेंड हो ही ना, ऊर्जा व्यय हो ही ना और काम चलता रहे, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो हम ठीक है, हमें पता ही ना कौन सी बड़ी बात है, ठीक है। अब आगे बढ़े।
अब ऊष्मागतिकी के पहले नियम का गणितीय रूप, तो देखो गणितीय रूप सीधा सीधा गणितीय रूप लिखना है डेल्टा ई या डेल्टा यू, कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है ना, एक ही बात है, इंटरनल एनर्जी में परिवर्तन, equals to Q plus W. अब ये क्यों लिखा भाई, तो देखो क्यू मतलब मैंने ऊष्मा दी और डब्ल्यू मतलब काम हुआ। हो सकता है मैंने ही काम किया हो या सिस्टम ने काम किया हो, मैं दोनों को जोड़ दूंगी, साइन मुझे पता है, है ना। तो डेल्टा ई मतलब आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन। आ गई बात समझ में? डेल्टा ई का मतलब क्या है, आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन, चेंज इन इंटरनल एनर्जी, ठीक है। क्यू क्या है, तो ऊष्मा, है ना। क्यू क्या है, तो हम कहेंगे हीट। हो सकता है हीट हम सप्लाई करें, दी गई ऊष्मा भी कह सकते हैं। डब्ल्यू क्या है, तो वर्क डन, है ना भाई, किया गया कार्य। अब हो सकता है काम तंत्र पे हुआ हो या तंत्र द्वारा किया गया हो, बाय द सिस्टम और ऑन द सिस्टम, वो देखेंगे क्वेश्चन के हिसाब से चेक कर लेंगे। भाई आप क्या कह रहे हो, आप कह रहे हो गैस 10 लीटर थी 20 लीटर हो गई, तो भाई गैस ने काम किया है, 10 से 20 तो अपने आप होएगी, तो work done by the system. फिर आपको नहीं 20 थी 10 हो गई, तो 20 से 10 तो मुझे उसको कंप्रेस करना होगा, मतलब काम तो मैंने किया है, काम सिस्टम पे हुआ है, सराउंडिंग के थ्रू सिस्टम पे काम हुआ है, ऐसे समझ गए मेरी बात। और इसमें तो बोलेगा ना कि हीट मैंने दी या सिस्टम ने हीट छोड़ी, उसके हिसाब से हम देख लेंगे। और आंतरिक ऊर्जा, तो मैंने तुम्हें कहा ना, अगर 4 रोटी खा रही हूँ और 2 किलोमीटर चल रही हूँ, अब आपको नहीं आज मैंने आपको 6 दी तो मैं कहूँगी मेरी तो आंतरिक ऊर्जा बढ़ गई, और आपको नहीं आज मैं आपको 2 ही दूंगा तो भाई मेरी आंतरिक ऊर्जा घट गई। अब इसमें क्या थर्मोडायनामिक्स कर लेगा ये तो मुझे पता ही है ना। तो delta E equals to Q plus W, समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है ना, इसको याद रखना और कुछ नहीं करना, क्लियर है। आगे बढ़े। Now student sign convention, sign बता दो, तो मैंने तुम्हें सिखा रखा है भाई, अगर work done by the system है, सोचो तंत्र द्वारा किया गया कार्य, समझे मेरी बात, काम कौन कर रहा है, तो काम सिस्टम कर रहा है, work done by the system, तो सिस्टम काम करेगा तो वर्क डन नेगेटिव कर देना, डब्ल्यू नेगेटिव। सिस्टम काम करेगा तो एनर्जी लॉस होगा, तुम काम करोगे तो एनर्जी बढ़ेगी क्या, तो हम कहेंगे नहीं हमसे ही काम कराओगे तो हमारी एनर्जी तो डाउन जाएगी। तो work done by the system हो, तंत्र द्वारा किया गया कार्य, डब्ल्यू नेगेटिव। और work done on the system, मान लो तुम अपना मोबाइल चार्ज कर रहे हो, तो तुम अपना मोबाइल चार्ज कर रहे हो तो तुम सिस्टम पे ऊपर काम कर रहे हो, तुम उसको एनर्जी दे रहे हो, है ना भाई। आपने गैस को मान लो 20 लीटर दी, आपने कंप्रेस करके 10 कर दिया, तो तुमने एक बार प्रेशर लगा के उसको कम कर दिया, लेकिन अब वो 10 की 20 आ सकती कभी भी, है ना। फिलहाल तुमने उस पर काम किया तो, अ, डब्ल्यू क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो हम कहेंगे सॉरी, हाँ डब्ल्यू पॉजिटिव हो जाएगा, तंत्र द्वारा तंत्र द्वारा की जगह क्या लिख दूं, तंत्र पर किया गया कार्य। अगर आप सिस्टम पे काम करोगे तो उसकी तो एनर्जी बढ़ेगी, है ना, तो तंत्र पर किया गया कार्य, तो भाई W हो जाएगा पॉजिटिव। तो हम कहेंगे हाँ इसमें कौन सी बड़ी बात है, ठीक है। फिर तो हम कहेंगे तंत्र को दी गई ऊष्मा, heat supplied to the system. अगर तुम सिस्टम को हीट दोगे, तंत्र को दी गई ऊष्मा, तो बच्चे अगर आप heat supply to the system करोगे तो क्यू पॉजिटिव, आपने सिस्टम को हीट दी। और तंत्र द्वारा उत्सर्जित ऊष्मा, मान लो सिस्टम ने हीट छोड़ी है, तंत्र द्वारा उत्सर्जित ऊष्मा, सिस्टम ने हीट छोड़ दिया है तो Q क्या हो जाएगा, नेगेटिव। इतनी बात समझ में आ रही है कि W पॉजिटिव जब तंत्र पे काम होगा, W negative, work done by the system, system काम करेगा, सिस्टम को हीट दूंगी तो उसकी हीट तो बढ़ेगी, Q पॉजिटिव, और सिस्टम हीट छोड़ देगा तो Q क्या हो जाएगा, नेगेटिव, है ना। और आंतरिक ऊर्जा क्या होती है, तो Q प्लस W, ठीक है। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स बताओ, फ्लोट बताओ, है ना, फ्लोट लिखना, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, तो हम कहेंगे delta E equals to Q plus W. अब प्लस कब लेना है, माइनस कब लेना है, वो मैंने तुम्हें बता दिया, उसके हिसाब से तुम देख लेना। अगर डेल्टा ई पॉजिटिव आ रहा है तो आंतरिक ऊर्जा बढ़ गई, और डेल्टा ई नेगेटिव आ रहा है तो आंतरिक ऊर्जा घट गई। तो डिपेंड करता है कि तुम मुझे एनर्जी कितनी दे रहे हो और काम कितना करवा रहे हो, है ना। आप चार रोटी देके दो किलोमीटर चलवा रहे हो तो हम चल लेंगे, अब आप दो रोटी देके चार किलोमीटर चलाओगे तो ऑब्वियसली डाउन ही जाएंगे। तो डिपेंड कर रहा है, तो delta E state function initial और फाइनल पर डिपेंड करेगा, बीच का कोई लेना देना नहीं है। बात समझ में आ गई, क्लियर है यहाँ तक की बात? आगे बढ़ जाए। अब क्या कह रहा है देखो आगे, तो अब आपसे कह रहा है देखो यदि निकाय द्वारा प्रसार कार्य किया जाता है, मतलब work done by the system, क्या भाई निकाय द्वारा, तो काम कौन कर रहा है, निकाय कर रहा है, सिस्टम काम कर रहा है, और गैस है सिस्टम, तो गैस काम करेगी तो गैस दस लीटर की बीस लीटर तो अपने आप हो जाएगी, मदद तोड़ना चाहिए। तो मैं कहूंगी हाँ work done by the system मतलब डब्ल्यू नेगेटिव, ठीक है। और डब्ल्यू का फॉर्मूला क्या होता है, पी डेल्टा वी, तो वो तुम माइनस बता देना, और तो क्या है, W equals to minus P delta V. अब फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स क्या है, तो मैं कहूंगी फर्स्ट लॉ तो ये था, delta E equals to Q plus W. अब यहाँ delta E equals to Q और W की जगह क्या रखना है, माइनस पी डेल्टा वी, बस। और तो ज्यादा से ज्यादा ये हो जाएगा Q equals to delta E plus P delta V, ऐसे लिख सकते हो, इसमें क्या है, है ना। और ऐसे भी लिख सकते हो डेल्टा ई मतलब आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन, final minus initial, Q minus P delta V.
बोलो, तीसरी बात है, इसमें क्या ही है, क्लियर है, कोई टेंशन नहीं, आगे बढ़े। इसके अलावा देखो नेक्स्ट, यदि निकाय पर किया गया कार्य संपीड़न कार्य हो, आपने कंप्रेस कर दिया, काम तो आपने किया होगा, गैस 20 लीटर से 10 लीटर अपने आप तो होगी नहीं, आपने उसको कंप्रेस किया है, तो मैं कहूँगी भाई ये तो work done on the system है, निकाय पर किया गया कार्य, work done on the system मतलब मुझे तो डब्ल्यू पॉजिटिव रखना पड़ेगा, ठीक है। नाउ फॉर्मूला क्या है, अच्छा work done on the system है डब्ल्यू पॉजिटिव और डब्ल्यू इक्वल्स टू प्लस का लिखूँगी ना पी डेल्टा वी, तो मैं कहूँगी हाँ। अब मेरा फॉर्मूला क्या बोल रहा है, तो भाई हमारा फॉर्मूला तो ये है delta E equals to Q plus W, तो delta E equals to Q plus W की जगह क्या लिख दो, पी डेल्टा वी, इसमें भी क्या ही तकलीफ है, तो मैं ऐसे लिख दो, एक ही बात है, delta E equals to Q plus P delta V, clear है। ऑन द सिस्टम है डब्ल्यू पॉजिटिव कर दो सीधा, डेल्टा ई को तुम E two minus E one भी लिख सकते हो या U two minus U one भी लिख सकते हो, है ना। डेल्टा वी मतलब चेंज इन वॉल्यूम, आयतन में परिवर्तन, पढ़ चुके हैं पिछली क्लास में, ठीक है। आगे देखें नेक्स्ट है स्थिर आयतन पर। अब देखो आयतन स्थिर है मतलब वॉल्यूम कांस्टेंट, सही है, स्थिर आयतन मतलब वॉल्यूम क्या हो गया, तो वॉल्यूम तो कांस्टेंट है। अब भाई अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है तो डेल्टा वी कितना हो गया, जीरो, है ना। आयतन पहले कितना था वी वन और बाद में भी कितना है वी वन ही है, वी टू की जगह क्या लिखो वी वन ही लिखो या वी टू वी वन बराबर लिखो, तो V two minus V one कितना हो गया जीरो। वॉल्यूम कांस्टेंट है, पहले कितना था मान लो दस लीटर, बाद में कितना है दस लीटर, परिवर्तन कितना है जीरो, तो डेल्टा वी जीरो। अब डेल्टा वी जीरो तो W equals to P delta V, sign तो हम बाद में देख लेंगे, पर फिलहाल क्या करें डब्ल्यू इक्वल्स टू जीरो हो गया, है ना। अब तो मैं कहूँगी फॉर्मूला तो ये है delta E equals to Q plus W, ठीक है। अब क्यू जो है वो मान लो heat supplied at constant volume, मान लो मैंने सिस्टम को हीट दी, क्यू पॉजिटिव रखा मान लो, है ना। मैंने क्या किया, यदि तंत्र को हीट दे रही हूं और कांस्टेंट वॉल्यूम पे दे रही हूं, यदि तंत्र को स्थिर आयतन पर दी गई ऊष्मा, यदि तंत्र को स्थिर आयतन पर दी गई ऊष्मा, है ना, वो क्या है, तो मैं कह रही हूं क्यू वी है, ठीक है। तो भाई डेल्टा यू किसके बराबर है, तो तुम कहोगे डेल्टा ई या डेल्टा यू हो गया क्यू प्लस क्यू वी कर दूं, और स्थिर आयतन पे वर्क डन कितना हो गया जीरो, तो delta E equals to Q V, ये सवाल बनेगा।
क्या भाई ये सवाल बनेगा, स्थिर आयतन पर दी गई ऊष्मा आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन के क्या होती है, बराबर, है ना, ये ध्यान रखना है। Q V equals to delta E मतलब E two minus E one, है ना, या तो मैं कहूँगी Q V equals to U two minus U one, बात तो एक ही है ना, यू भी आंतरिक ऊर्जा है, ई भी आंतरिक ऊर्जा है। तो स्थिर आयतन पर दी गई ऊष्मा किसके बराबर होती है, तो मैं कहूँगी अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है तो गैस तो काम करेगी नहीं, और मैं हीट सप्लाई करती जाऊँगी तो आंतरिक ऊर्जा तो बढ़ती जाएगी। तो स्थिर आयतन पर दी गई ऊष्मा आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि के बराबर होती है, ये सवाल है, समझे मेरी बात, ध्यान रखना है ना। स्थिर आयतन पर दी गई ऊष्मा, ठीक है, स्थिर आयतन पर दी गई ऊष्मा, heat supplied at constant volume, दी गई ऊष्मा आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि, क्योंकि डेल्टा ई पॉजिटिव है ना आपका, ठीक है, तो आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि के बराबर है। एक सवाल तो आपका ये बना बना, ठीक है। अब तुमने पढ़ा था कि हीट और डब्ल्यू, वर्क डन और हीट, ये स्टेट फंक्शन नहीं होते, ये इनिशियल और फाइनल। मैंने 10 जूल हीट दी तो दी, पहले क्या ना बाद में क्या, मैंने 10 जूल हीट दे दी, पहले 1 जूल दी बाद में 10 दी, ऐसा थोड़ा है, एक साथ मैंने 10 जूल हीट सिस्टम को प्रोवाइड करी, ठीक है। तो इनिशियल और फाइनल पे, आ, हीट और वर्क डिपेंड नहीं करते, लेकिन स्थिर आयतन पर दी गई ऊष्मा वो तो डेल्टा ई के बराबर है, और डेल्टा ई क्या है, स्टेट फंक्शन। डेल्टा ई क्या आ रहा है, E two minus E one, तो क्यू वी का मान क्या है, E two minus E one, मतलब अंतिम अवस्था माइनस प्रारंभिक अवस्था, आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन, तो फिर परिवर्तन मतलब फाइनल माइनस इनिशियल, तो तो स्टेट फंक्शन हो गया। तो ये दूसरा सवाल है, आप कहोगे कि ऊष्मा है पथ फलन, स्टेट फंक्शन नहीं है, कार्य है पथ फलन, पाथ पर डिपेंड करेगा, लेकिन स्थिर आयतन पर दी गई ऊष्मा तो वो तो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर है, यानी वो क्या है, अवस्था फलन, स्टेट फंक्शन। तो सिर्फ क्यूवी का सवाल आ जाए तो तुम कहोगे अरे यार क्यूवी तो स्टेट फंक्शन है, फिर ये मत कहना कि आपने तो कहा था कि ऊष्मा तो अवस्था फलन नहीं होती, ऊष्मा तो पथ फलन होती है, फिर यहाँ क्यों चेंज कर रहे हो, क्या करो फिर चेंज नहीं करो तो। आगे बात समझ में ये, ठीक है। आगे देखें, नेक्स्ट देखो, एक विलगित निकाय में ऊर्जा परिवर्तन यदि ऊष्मा या कार्य के रूप में न हो, भाई आइसोलेटेड सिस्टम मतलब विलगित मतलब सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में कोई लेना देना ही नहीं है, है ना। सिस्टम और सराउंडिंग जो है, सराउंडिंग से सिस्टम में कुछ भी आप हीट ट्रांसफर नहीं कर सकते हो ना, वो बाहर हीट ट्रांसफर कर सकता है। तो तुम कहोगे अच्छा विलगित निकाय तो क्यू तो जीरो है, अब हीट दी नहीं तो फिर कार्य हुआ ही नहीं, तो डब्ल्यू कितना हो गया, जीरो हो गया। अब अगर काम भी नहीं हुआ, तुमने हीट भी सप्लाई नहीं करा क्योंकि आइसोलेटेड सिस्टम है, अब तो हम कहेंगे ये चीज़ जीरो, ये चीज़ जीरो, तो डेल्टा यू भी जीरो, क्योंकि मेरा फॉर्मूला तो ये था डेल्टा यू डेल्टा ई एक ही है, उसमें परेशान मत होना। तो मैं कहूँगी क्यू भी ज़ीरो, डब्ल्यू भी ज़ीरो, तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो तो ज़ीरो हो गया। यानी विलगित निकाय की आंतरिक ऊर्जा या ऊर्जा अपरिवर्तनीय है, चेंजेबल नहीं है, है ना, क्योंकि ना तो काम हुआ ना हीट सप्लाई हो। ऐसे रुद्रोष्म अलग है, है ना, आगे बढ़ोगे एडियाबैटिक वो चीज अलग है, लेकिन ये आइसोलेटेड सिस्टम है और यहाँ इसने बोला वर्क डन नहीं हुआ है, इसलिए मैंने डब्ल्यू जीरो किया है, ठीक है। अब आगे देखो, अब आपसे एक सवाल पूछा कि भाई देखो एक एटीएम तो प्रेशर है, एक ग्राम जल को वाष्प में बदला गया, ठीक है। मेरे पास पहले क्या था, मेरे पास तो जल था एक ग्राम, और इसको तुमने क्या किया, वाष्प में बदल गया, ठीक है है ना। अब इसका आयतन एक एम एल से बढ़कर 1671 एम एल हो गया, मतलब पहले वॉल्यूम एक एम एल था, बाद में वॉल्यूम कितना हो गया, 1671 एम एल हो गया, यानी change in volume delta V वो आपका हो गया 1671 माइनस वन, यानी कि 1670 एम एल, ठीक है। तो भाई क्या कहना चाह रहा है, यदि वाष्पन की ऊष्मा हीट ऑफ वेपोराइजेशन क्यू 540 कैलोरी प्रति ग्राम है, ठीक है, तो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन ज्ञात करो, ठीक है भाई। तो हमारा तो फॉर्मूला फिक्स है, delta E equals to Q plus W, ठीक है। अब आपका वॉल्यूम पहले एक एम एल था, बाद में कितना हो गया, 1671 हो गया, तो मैं कहूँगी यहाँ प्रसार हुआ, तो W equals to minus P delta V, ठीक है। तो W equals to minus बाहरी दाब कितना है, तो आप कह रहे हो वन एटी एम, ठीक है, और आयतन में परिवर्तन कितना है, तो आप कह रहे हो 1670। अब ये एटीएम इंटू आपने क्या कर दिया, एम एल कर दिया, एटीएम इंटू मिलीलीटर, ठीक है। एटीएम इंटू लीटर करो तो मैं कहूंगी ये हो गया minus one point six seven zero ATM into litre. लेकिन मुझे तो जूल में चाहिए वर्क डन, तो जूल में कन्वर्ट करने के लिए एटीएम इंटू लीटर को जूल में कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो हम कहेंगे याद करो सिखाया था तुम 101.3 से मल्टीप्लाई कर देना, तो ये जूल में आ जाएगा, ठीक है। अब आपको डब्ल्यू थोड़ा निकालना था, आपको तो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन निकालना था, डेल्टा ई।
ये तो साइड वाला हो गया, तो हम कहेंगे delta E equals to Q plus W, W तो आ ही गया, माइनस में आ गया, वो भी ठीक है। अब क्या करें, तो Q कितना है, तो भाई Q तो 540 कैलोरी पर ग्राम है। अब एक ग्राम को कोई टेंशन नहीं है, तुम्हारे पास एक ग्राम ही पानी था, तुमने एक ग्राम को, एक ग्राम पानी को वॉल्यूम एक एम एल से इतना एम एल बढ़ाया है, ठीक है, तो वो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कैलोरी तो नहीं चाहिए। तो बच्चे एक कैलोरी में लगभग, हालांकि 4.184 होता है, लेकिन मैं लगभग लिख रही हूँ 4.2 जूल होते। तो यहाँ जो मेरे पास Q आएगा वो आएगा 540 इंटू 4.2, है ना, ये आंसर मेरा जूल में। अब आप वैल्यू पुट कर लो डेल्टा ई, तो आप कहोगे 540 इंटू 4.2 और माइनस 1.670 इंटू 101.3। आंसर जो है वो तुम्हारा जूल में आएगा। सही कह रही हूं मैं बात, ठीक है। तो 540 को 4.2 से मल्टीप्लाई कर लो, सही है। मैं एक बात में आंसर बता देती हूँ क्या आपको आंसर देगा ये। हम्म, कहाँ गया भाई, हम्म ठीक है, आंसर आपका रहेगा इसका, सॉल्व करोगे तो 2098.8, ठीक है। करना तुम्हें है, मैं आंसर लिख रही हूँ 2098.8 जूल में आंसर रहेगा, ठीक है। तो ये तुम्हें चेक करना है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, है तो सिंपल, कुछ करना है नहीं खास, ठीक है। चलो ये हो गया फर्स्ट लॉ पे बेस्ड, क्योंकि फर्स्ट लॉ तो लगाया तुमने delta equals to Q plus W. भाई हमने तो इतनी सप्लाई करी हीट, है ना, इतना आपने काम कर लिया। अब काम तो एटीएम इंटू लीटर में कर रहे हो तो पहले जूल में बदलो, और सप्लाई तुम कैलोरी में कर रहे हो तो उसको भी जूल में बदलो, फिर सॉल्व कर लो, उसमें क्या है, ठीक है। आगे देखो नेक्स्ट, एसटीपी पर एक गैस का आयतन 2 लीटर है, ठीक है। यदि 1 एटीएम दाब पर 300 जूल ऊष्मा प्रवाहित करके आयतन 2.5 लीटर कर दे, तो भाई पहले तो आप आयतन कह रहे हो 2 लीटर, ठीक है, बाद में आप आयतन कह रहे हो 2.5 लीटर, ठीक है। चेंज इन वॉल्यूम आपका हो गया, चेंज इन वॉल्यूम चाहिए ना हमें, तो हम कहेंगे 2.5 माइनस 2, तो आयतन परिवर्तन आपका हो गया आधा लीटर, ठीक है। प्रेशर कितना है, एक एटीएम, और आप इसको क्या कर रहे हो, 300 जूल ऊष्मा प्रवाहित कर रहे हो, तो हीट सप्लाई आपकी 300 जूल है, है ना। और प्रेशर पी एक्सटर्नल, बाह्य दाब हम मान लेते हैं कितना है, 1 एटीएम। इस प्रेशर पे हम इतनी हीट प्रवाहित कर रहे हैं, तो प्रेशर बाहर एक एटीएम है, तुम 300 जूल ऊष्मा उसको दोगे तो इतनी हीट लेके वो तो एक्सपेंड होगा, तो कह रहे हैं ना 2 लीटर से 2.5 लीटर हो गया, ठीक है। तो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन, तो हम कहेंगे ठीक है, आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन मतलब delta E equals to Q plus W. अब आपके पास पहले दो लीटर था, बाद में ढाई लीटर हो गया, तो W equals to minus P delta V, क्या नहीं? आयतन तो बढ़ गया ना आपका, दो लीटर से कितना हो गया ढाई लीटर, तो प्रसार हुआ मतलब सिस्टम ने काम किया, आपने भले हीट दी है तो मैं उसको तो पॉजिटिव ले लूंगी, लेकिन सिस्टम ने काम किया, पहले हमारे पास दो लीटर था आयतन, अब गैस ढाई लीटर हो गई, तो काम तो गैस ने किया। तो अगर work done by the gas है तो डब्ल्यू नेगेटिव होगा, है ना। तो W equals to external pressure आपका वन एटीएम है, चेंज इन वॉल्यूम आपका पॉइंट फाइव है, लेकिन ये मेरा आंसर एटीएम इंटू लीटर है और मुझे उसको जूल में कन्वर्ट करना है, तो minus point five ATM into litre को जूल में कन्वर्ट करेंगे एक सौ एक पॉइंट तीन से मल्टीप्लाई करके, तो ये जूल आ गया, ठीक है। अब इंटरनल एनर्जी में चेंज निकालना है, यानी थर्मोडायनामिक्स फर्स्ट लॉ आपको लिखना है, अभी फ्लोट लगा रहा हूं, है ना। तो देखो delta E equals to Q plus W, system को आपने तीन सौ जूल की हीट सप्लाई करी है, तो हमने दी हीट, तो अगर मैं सिस्टम को हीट दूंगी तो सिस्टम की हीट तो पॉजिटिव, उसको तो मिली ना, तो तीन सौ तो प्लस का रहेगा, और सिस्टम ने काम किया है तो माइनस पॉइंट फाइव इंटू एक सौ एक पॉइंट तीन जूल, ठीक है। अब ये भी जूल है, ये भी जूल है, माइनस कर दो, आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ आपका जो आंसर आना चाहिए that should be दो लीटर से हमने कितना लिखा है, ढाई लीटर लिखा है ना, ठीक है। तो ये आप सॉल्व करो, इसका सॉल्यूशन हमारे पास अवेलेबल नहीं है। अच्छा हाँ ये रहा, इसका सॉल्यूशन है आपके पास two forty nine point four, ठीक है, जो कर लेंगे, है कुछ नहीं, सिंपल कैलकुलेशन बेस्ड है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास twenty seven degree centigrade temperature और दो एटीएम प्रेशर पे दो मोल आइडियल गैस है। अब इसे चार एटीएम प्रेशर के अगेंस्ट संपीड़ित मतलब कंप्रेस कर दिया, और आयतन जो है वो प्रारंभिक आयतन का आधा, मतलब जो फाइनल वॉल्यूम है वो इनिशियल का कितना हो गया, आधा हो गया। तो आप Q भी निकाल दो, W भी निकाल दो और डेल्टा E भी निकाल दो, ठीक है। चलो है ना। अब देखो टेम्परेचर है मेरे पास twenty seven degree centigrade, kelvin में कन्वर्ट करो तो twenty seven plus two seventy three, temperature आ गया मेरे पास तीन सौ केल्विन, ठीक है। आदर्श गैस कितने मोल है, तो हम कह रहे हैं एन बराबर दो मोल, ओके। फिर प्रेशर कितना है शुरू में गैस का, तो हम कहेंगे पी गैस तो है दो एटीएम, ठीक है। अब चार वायुमंडल तो बाहरी दाब एक्सटर्नल प्रेशर, उसके अगेंस्ट तो इसको क्या करना है, चार वायुमंडल बाहरी दाब के विरुद्ध तो ये संपीड़ित हुई है, तो, तो पी एक्सटर्नल है, उसको तो मुझे छेड़ना नहीं है, ठीक है। और इसका आयतन जो है वो प्रारंभिक आयतन का आधा हो गया, तो भाई यहाँ जो वॉल्यूम है, है ना, वो मुझे बता दो, और फाइनल वॉल्यूम जो है वो इसका आधा हो जाएगा। तो मैं कहूँगी ये डेटा से तो मैं PV equals to NRT लगा लेती हूँ, मेरा फॉर्मूला बनेगा PV equals to N R T. P pressure, तो गैस का प्रेशर टू, वॉल्यूम मुझे फाइंड करना है, है ना, मोल्स कितने हैं टू, आर की वैल्यू एटीएम में होती है point zero eight to one और टेम्परेचर कितना है तो भाई तीन सौ, टू टू कैंसिल कर लेते हैं, तो वॉल्यूम जो आया that is point zero eight two one into three hundred. ठीक है, अब इसको सॉल्व कर लो तो ये हो गया तीन छः और चौबीस। ठीक है, तो यहाँ ये जो सिचुएशन थी ना, तो वॉल्यूम इतना था इनिशियल वॉल्यूम, और आपने कहा कंप्रेस कर दिया ना तो फाइनल वॉल्यूम कितना हो गया आधा। तो मैं कहूँगी ठीक है भाई, we one जो है वो twenty four point six three है और we to जो है वो twenty four point six three का हाफ कर दो, यानी बारह पॉइंट तीन एक कर देते हैं। ठीक है, लीटर है दोनों, है ना। अब क्या करें, तो अब आपसे कहा गया पहले Q निकालो, W निकालो और डेल्टा E निकालो, तो W निकाल देते हैं, है ना। अब देखो W तो पॉजिटिव ही होगा क्योंकि आपका फाइनल वॉल्यूम तो क्या है, कम हो गया, आधा हो गया, इनिशियल वॉल्यूम ज्यादा है। तो या तो तुम ये फॉर्मूला लगाओ W equals to minus P delta V, फिर W equals to minus P delta V मतलब V two minus V one, तो भी आंसर पॉजिटिव आएगा। या सीधा चेंज इन वॉल्यूम और प्रेशर लिख लो। तो प्रेशर कितना है भाई, बाहरी दाब है ना, यहाँ क्या रखेंगे पी एक्सटर्नल, तो गैस का बाहरी दाब कितना है तो हम कहेंगे चार, है ना, और वॉल्यूम कितना है तो twenty four point six three में से ही माइनस करूंगी तो ट्वेल्व पॉइंट थ्री वन ही आएगा। ये फिर से आ जाएगा मेरे पास एटीएम इंटू लीटर, है ना। लेकिन संपीड़न है तो वर्क डन जो है वो पॉजिटिव रहेगा। ठीक है, तो यहां आपने कर लिया, <clears throat> यहाँ आपने कर लिया वर्क डन। ठीक है, तो ये वर्क डन आना चाहिए आपके पास W equals to lump sum fifty ATM into litre. ठीक है, तो हम कहेंगे चलो W जो आ रहा है वो आ रहा है, लगभग लिख रही हूं मैं, है ना, फिफ्टी एटीएम इंटू लीटर। फिर आपको जूल में चाहिए तो आप कहेंगे fifty into one zero one point three, ये हो गया जूल। ठीक है, तो हमने W तो निकाल दिया। अब आपके पास क्या है, देखो आपने कहा कि भाई Q निकालो, W निकालो, डेल्टा E निकालो, तो मैंने W तो निकाल दिया। अब मेरा फॉर्मूला थर्मोडायनामिक्स फर्स्ट लॉ का फॉर्मूला क्या है, तो हम कहेंगे फ्लोट हमें कहता है कि डेल्टा E इक्वल्स टू क्या होना चाहिए, Q plus W।
अब W तो आपके पास है, लेकिन आपके दोनों डेटा मिसिंग है, ना तो आपके पास Q है ना डेल्टा ई। भाई आप मुझे बताओगे मैंने इतनी हीट सप्लाई कर दी और सिस्टम ने इतना काम किया या सिस्टम पे इतना काम हुआ, तो मैं डेल्टा ई बता दूं कि भाई आंतरिक ऊर्जा में इतना परिवर्तन आया, लेकिन दो डेटा तो आपको मुझे देना पड़ेगा, है ना। लेकिन आपने तो डेटा दिया ही नहीं, आपने तो खाली W बता दिया, तो उससे हमने आपने वॉल्यूम चेंज बता दिया, हमने वर्क डन निकाल दिया। यहाँ आपने बताया ही नहीं मैंने कितनी हीट दी, तो आपने हीट कितनी दी जब मुझे वो नहीं पता तो मैं कैसे बताऊंगी इंटरनल एनर्जी में चेंज कैसे। फिर क्वेश्चन को समझने की कोशिश करें तो ये कह रहा है अच्छा इतने टेम्परेचर पे गैस का प्रेशर इतना था, गैस के मोल इतने थे और एक्सटर्नल प्रेशर 4 एटीएम था और गैस कंप्रेस होके फाइनल वॉल्यूम इनिशियल का आधा हो गया, ठीक है। क्यू डब्ल्यू और डेल्टा ई निकालो, तो डब्ल्यू तो हमने निकाल दी। अब सोचो कि आपने कहा 27 डिग्री सेंटीग्रेड ताप है, उसके बाद में आपका ताप तो बदला ही नहीं, आयतन बदला है ना। 27 डिग्री सेंटीग्रेड में आपने कहा आयतन इतना है, फिर मैंने कंप्रेस कर दिया तो आयतन आधा हो गया, चलो मान लिया। तो बच्चे अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है, है ना, ये नया कॉन्सेप्ट है, इसको नोट्स में डालेंगे, स्थिर ताप पर, सोचो स्थिर ताप पे टेम्परेचर ही कांस्टेंट है, तो, तो अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो गतिज ऊर्जा गैस की, तो भाई एक टेम्परेचर पे तो गैस की गतिज ऊर्जा एक ही होती है। भाई गर्मी है तो गैस एक्सपैंड हो रही है ना, और सर्दी है तो एक्सपैंड नहीं हो रही, गैस अणु पास पास है। लेकिन अगर ताप नहीं बदला तो गतिज ऊर्जा नहीं बदली, और गतिज ऊर्जा नहीं बदली तो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन कैसे आएगा, क्योंकि मैं आंतरिक ऊर्जा तो नहीं निकाल सकती। मैंने तो आपको पहले ही कहा था इंटरनल एनर्जी की बात करोगे तो वो सीधा सीधा काइनेटिक एनर्जी से रिलेटेड है, और अगर आप आदर्श गैस की बात करते हो तो आदर्श गैस की गतिज ऊर्जा, आइडियल गैस की काइनेटिक एनर्जी होती है three by two R T. तो आप कह रहे हो नहीं टेम्परेचर तो कांस्टेंट है, तो बच्चे अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट है, और काइनेटिक एनर्जी में परिवर्तन नहीं हुआ तो फिर आदर्श आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन कैसे होगा? तो हम कहेंगे नहीं होगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद करना है। तो हम कहेंगे ओहो सारा गेम यहाँ का है। स्थिर ताप पर अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन शून्य, परिवर्तन हुआ ही नहीं, ठीक है। तो बस मेरा दो डेटा आ गया, फिर तो मैं कुछ टेंशन लूँ ही नहीं, है ना। फिर तो मेरा फॉर्मूला क्या था पिछले क्वेश्चन में, delta E equals to Q plus W. तो आपने कहा डेल्टा ई तो जीरो है, Q equals to minus W, है ना। तो W कितना आया था मेरा 50 एटीएम इंटू लीटर, जूल में कन्वर्ट करने के लिए मैंने ऐसा कुछ किया था, ये मेरा आंसर है, समझे। तो अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है, आपने ताप बदला ही नहीं तो गैस तो उसी हाल में मस्त है। ताप बदलो, सर्दी गर्मी करो तो गैस को लगेगा अरे यार गर्मी हुई तो फैलना है, सर्दी हुई तो नहीं फैलना है, अणु पास पास आ जाएंगे, कुछ नहीं हुआ तो मैं तो वैसे ही रहूंगी, जैसे थे वैसे ही मस्त है हम लोग, है ना। तो हम कहेंगे अच्छा ठीक है, जब ऐसे ही मस्त हो तो फिर परिवर्तन नहीं होगा, डेल्टा ई जीरो कर दो, बाकी तो सारा गेम समझ में आ ही रहा है तुम्हें, क्लियर है। आगे बढ़े, नेक्स्ट देखो, टाइप्स ऑफ थर्मोडायनामिक्स प्रोसेस, ऊष्मा गति की प्रक्रम के प्रकार। अब थर्मोडायनामिकल प्रोसेस मतलब सिस्टम आपका एक फेज से दूसरी फेज में ट्रांसफर होगा, साम्यावस्था आएगी लेकिन तंत्र एक अवस्था से दूसरी अवस्था में जाएगा। भाई पहले मान लो गैस का, अ, वॉल्यूम 2 लीटर है, ठीक है, अब गैस 2 लीटर से फैल के 4 लीटर होगी तो साम्यावस्था तो आ जाएगी ना, 4 पे क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा, क्योंकि बाहरी दाब भी इतना ही हो जाएगा, आंतरिक दाब भी इतना ही हो जाएगा, तो अब एक्सपेंशन तो होगा नहीं, ठीक है। तो साम्यावस्था आती है लेकिन तंत्र एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बदला है। अब वो चाहे एक्सपेंशन हो या कंट्रैक्शन हो या कंप्रेशन हो, है ना भाई, अवस्था परिवर्तन आपका प्रसार और संपीड़न, तंत्र का अवस्था परिवर्तन प्रसार या संपीड़न दोनों में हो सकता है, तो उसको हम थर्मोडायनामिक प्रोसेस बोलेंगे। अब आप बताओ कि भाई ठीक है, ऊष्मा गति की प्रक्रम है ना, तो हम कहेंगे हाँ, तंत्र एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बदलेगा, तो क्या वो कांस्टेंट प्रेशर पे हुआ है, क्या वो कांस्टेंट टेम्परेचर पे हुआ है, है ना, या फिर आपने उद्रो-, रुद्रोष्म प्रक्रम पढ़ लिया, हीट सप्लाई नहीं कर रहे हो, है ना, आइसोलेटेड सिस्टम रख लिया, या फिर आप कोई साइक्लिक प्रोसेस की बात कर रहे हो, है ना भाई, समदाबी, समतापी, सम आयतनिक, रुद्रोष्म, चक्रीय, 5 प्रक्रम हो गए। तो इनको पढ़ना एक एक करके, ठीक है। अब देखो समतापी प्रक्रम मतलब तंत्र स्थिर ताप पर एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बदलेगा, तो चेंज इन टेम्परेचर जीरो है, ताप स्थिर है ना, मतलब ताप में परिवर्तन कितना है, जीरो, है ना। टेम्परेचर क्या है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, ठीक है। तो फिर इससे रिलेटेड तो मैंने तुम्हें अभी बताया कि ताप स्थिर है तो गतिज ऊर्जा में परिवर्तन नहीं है, और गतिज ऊर्जा मतलब सीधी सीधी आप काइनेटिक एनर्जी इंटरनल एनर्जी से रिलेट करो तो आप कहोगे गतिज ऊर्जा में परिवर्तन नहीं आया, मतलब आंतरिक ऊर्जा में भी परिवर्तन नहीं आएगा। ताप स्थिर है तो तुम्हें बताना है स्थिर ताप पर एट कांस्टेंट टेम्परेचर, स्थिर ताप पर आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन, स्थिर ताप पर आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन शून्य होता है, है ना। इंटरनल एनर्जी में चेंज क्या होता है, जीरो होता है, शून्य होता है। बात समझ में आ गई? ठीक है। तो हम कहेंगे अच्छा ठीक है, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स लगा लो। तो फर्स्ट लॉ तो था delta E equals to Q plus W, ठीक है। तो अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो Q equals to minus W, यानी स्थिर ताप पर तुम सिस्टम को जितनी हीट दोगे, Q पॉजिटिव मतलब तुम सिस्टम को हीट सप्लाई कर रहे हो, और W नेगेटिव मतलब सिस्टम उतना काम करेगा, है ना। मतलब अगर 4 रोटी खिलाई है और 2 किलोमीटर चलना है तो एग्जैक्ट तुम 4 दो और वो 2 किलोमीटर चलेगा, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं, है ना, दो का एक भी नहीं चलेगा और ढाई भी नहीं चलेगा। एग्जैक्ट जितनी ऊष्मा दोगे उतना वो वर्क डन करेगा, है ना। तो ओके, तो स्थिर ताप पर दी गई ऊष्मा, है ना, यानी एट कांस्टेंट टेम्परेचर, ठीक है, यानी स्थिर ताप पर, तो तुम कहोगे हीट सप्लाइड, दी गई ऊष्मा, और W नेगेटिव है मतलब तंत्र द्वारा किया गया कार्य, तंत्र द्वारा किया गया कार्य, दोनों चीजें क्या होती है, बराबर होती है। अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो सिस्टम को आप जितनी हीट दोगे उतना वो काम कर देगा, कोई आपका एहसान नहीं रखेगा। बात समझ में आ गई? क्लियर है यहाँ तक? कोई टेंशन नहीं, आगे बढ़े। अब देखो नेक्स्ट, सम आयतनिक। अब आप तो नाम ही बता रहे हो, सम आयतनिक मतलब आयतन समान, एट कांस्टेंट वॉल्यूम, तो वॉल्यूम ही कांस्टेंट है मतलब आयतन में परिवर्तन जीरो है, है ना, वॉल्यूम कांस्टेंट है, आयतन स्थिर है, अभी एक लीटर था तो एक लीटर ही, चेंज तो हुआ ही नहीं, तो डेल्टा वी जीरो, ठीक है। तो आपने तो पढ़ा था ना W equals to P delta V, और माइनस प्लस तो बाद में सोचेंगे, तो यानी W इक्वल्स टू कितना हो गया, जीरो। अब अगर मैं वापस से फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स लगाऊं तो मैं कहूंगी फॉर्मूला तो ये है, delta E equals to Q plus W, है ना। अगर आयतन स्थिर है, है ना बच्चे, अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है, आयतन स्थिर है, तो W जीरो हो गया। उस सिचुएशन में डेल्टा E किसके बराबर हो गया, Q के, और अगर मैंने ऊष्मा दी है स्थिर आयतन पे तो Q भी है, ठीक है। यानी स्टेटमेंट पे सवाल बनेगा तो तुम बताओगे अर्थात एट कांस्टेंट वॉल्यूम, है ना, अर्थात स्थिर आयतन पर, स्थिर आयतन पर कांस्टेंट वॉल्यूम पे क्या होगा, तो मैं कहूंगी हीट सप्लाई, दी गई ऊष्मा और आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि बराबर होगी। जितनी तुम हीट दोगे काम तो कर नहीं रहा है, है कि नहीं बोलो, जितनी हीट तुम दे रहे हो, आपने कहा delta V zero, work done क्या होता है, गैस की बात करो तो वर्क डन तो पी डेल्टा वी होता है, तो आप कह रहे हो नहीं वॉल्यूम कांस्टेंट है, गैस एक लीटर थी तो एक लीटर ही, आयतन में परिवर्तन हुआ ही नहीं, मतलब ना तो गैस का प्रसार हुआ, ना गैस का संपीड़न हुआ, ना कंप्रेशन हुआ, ना एक्सपेंशन हुआ, मतलब गैस ने तो काम किया ही नहीं और सिस्टम पे काम हुआ भी नहीं, तो W तो जीरो हो गया। तो आपके फ्लोट के according, first law of thermodynamics के अकॉर्डिंग W जीरो हो गया तो डेल्टा ई क्यू के बराबर हो गया। यानी अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है और अगर तुम हीट सप्लाई कर रहे हो, ठीक है, मतलब कि ना मैंने चार रोटी तो खाई और मैं दो किलोमीटर चली नहीं, तो चार रोटी की एनर्जी मेरी बॉडी में स्टोर हो गई एनर्जी के रूप में, आंतरिक ऊर्जा के रूप में। अब आप चार की आठ कर दो तो वो डबल एनर्जी स्टोर हो गई, है ना। आधी कर दो तो आधी एनर्जी स्टोर हो गई, क्योंकि काम नहीं हुआ है। तो जितना खाएँगे वो बॉडी में स्टोर होता जाएगा, मोटे होते जाएँगे, क्योंकि काम नहीं कर रहे। सही, तो उस पर भी लग रहा है, हम पे भी लग रहा है, तकलीफ क्या है? क्लियर है, कोई टेंशन नहीं यहाँ तक। आगे देखें, नेक्स्ट देखो, एडियाबैटिक प्रोसेस। एडियाबैटिक प्रोसेस मतलब जब सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में, तंत्र व परिवेश के बीच में, तंत्र व परिवेश के मध्य, तंत्र व परिवेश के बीच में ऊष्मा का आदान प्रदान ना हो, सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में आपको हीट ट्रांसफर नहीं करना है, ऊष्मा का आदान प्रदान न हो, no exchange of heat between system and surrounding during adiabatic process, है ना। मतलब मैं सिस्टम को हीट सप्लाई करूँगी नहीं, तो इसका मतलब ये नहीं सिस्टम काम नहीं करेगा, काम तो मैं करवाऊँगी, गैस का संपीड़न भी होगा, गैस का प्रसार भी होगा, लेकिन मैं हीट सप्लाई नहीं करूँगी। अब वो कैसे? तो रुद्रोष्म प्रसार, रुद्रोष्म संपीड़न, एडियाबैटिक कंप्रेशन और एडियाबैटिक एक्सपेंशन, आगे पढ़ेंगे जूल थॉम्सन इफेक्ट, उसमें आएगा। लेकिन फिलहाल ये है, जैसे मान लो टायर फट जाता है गर्मियों में, तो टायर फट जाता है तो सारे टायर की हवा बाहर आ जाती, तो हीट ट्रांसफर तो हुआ, तो मैंने कहा नहीं टायर फट गया तो हवा बाहर आ गई, तो भाई हवा उतनी गर्म हो गई थी जितनी बाहर गर्मी थी, है ना। तो टायर फटना, अब टायर फट चुका है, अब हवा बाहर आई है, पहले हीट लेनी थी बात अलग है, तब थोड़ा ना कह रही हूँ मैं, प्रोसेस थोड़ा दूँगा। टायर फट गया, अब उसकी हवा बाहर आ गई, तो वो उतनी गर्म थी जितनी बाहर की गर्मी थी, तो वापस अगर हवा बाहर गई तो हीट सप्लाई नहीं हुआ है, हीट तो बराबर ही है। आई बात समझ में ना। मैं अगर मान लो अभी वातावरण का ताप 40 डिग्री, मैं अभी गर्मियाँ पड़ रही है तो 40 डिग्री है, और मैंने पानी को 40 डिग्री एग्जैक्ट गर्म करके रख दिया, अब तो न पानी वो ठंडा होगा ना पानी गर्म होगा, 40 है तो 40 ही रहेगा। तो कहोगे नहीं आपने पानी को है ना गर्म किया, वो तो मैंने पहले किया ना, मैं 40 पे लाके अब मैं उसको रख रही हूँ, अब बताओ तो बाहर का ताप भी 40 है, पानी का टेम्परेचर भी 40 है, तो हीट सप्लाई होगा ही नहीं। तो सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में हीट सप्लाई ना हो, ऊष्मा का कोई आदान प्रदान ना हो, ठीक है। तो मैं यहाँ आप फ्लोट लगा लो, तो प्रथम नियम तो ये है, delta E equals to Q plus W.
तो आप कहोगे क्यू तो जीरो है, तो delta E equals to W, मतलब तंत्र पे काम होगा तो आंतरिक ऊर्जा बढ़ जाएगी और तंत्र द्वारा काम होगा तो आंतरिक ऊर्जा घट जाएगी। मतलब हम खाना तो नहीं खा रहे लेकिन हम काम कर रहे हैं, हम दौड़ रहे हैं, तो दौड़ो, वेट लॉस करते हैं ना, ऐसे तो करते, खाना नहीं करना है, हीट सप्लाई नहीं करनी है, बॉडी को एनर्जी नहीं देनी। अब आप जितना चलोगे, जितना आप काम करोगे, जितना गैस एक्सपैंड होगी, तो उसका तो एनर्जी लॉस होगा, तो वो एनर्जी लॉस मतलब आंतरिक ऊर्जा में कमी। अब वैसे देखो, मैंने तो तुम्हें सिखाया था कि कार्य तो पथ फलन है, हाँ, लेकिन यहाँ कार्य, यहाँ तो कार्य आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर आ रहा है, तो मैं यहाँ, यहाँ बात अलग है ना, केस अलग है ना। तो मैं कह दूँ एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए, रुद्रोष्म प्रक्रम के लिए या रुद्रोष्म प्रक्रम में किया गया कार्य, चाहे work done by the system on the system, उसमें कोई टंटा नहीं है ना, वो सिर्फ साइन का फर्क है। तो रुद्रोष्म प्रक्रम में किया गया कार्य चाहे तंत्र द्वारा हो चाहे तंत्र पर हो, तो तुम कहोगे रुद्रोष्म प्रक्रम में किया गया कार्य आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है, यानी E two minus E one. तो ई टू मतलब final internal energy, E one मतलब प्रारंभिक आंतरिक ऊर्जा। तो आप तो प्रारंभिक और अंतिम की बात कर रहे हो, मतलब आप तो दो अवस्थाओं के बीच की बात कर रहे हो, है ना, पहले कितनी थी बाद में कितनी, बीच में क्या हुआ उसे मतलब नहीं। तो मैं कहूँगी हाँ, अगर रुद्रोष्म प्रक्रम में किया गया कार्य है तो फिर वो तो अवस्था फलन हो गया। अब तुम कहोगे शुरू से तो पढ़ रहे हैं वर्क डन तो क्या होता है, वर्क डन तो पथ पे निर्भर करता है, पथ पे निर्भर करता है, तो बिल्कुल पथ पे निर्भर करता है, लेकिन मैं तो हीट दे ही नहीं रही, तो हीट दे ही नहीं रही, अब वो काम कर रहा है तो वो इंटरनल एनर्जी से पता चलेगा कि आंतरिक ऊर्जा बढ़ी है तो काम सिस्टम पे हुआ है, आंतरिक ऊर्जा घटी है तो काम सिस्टम ने किया है। अब वो जितना डिफरेंस आया है उतना काम हुआ है। आ गई बात समझ में? तो ये अवस्था फलन सिर्फ इस केस में, अदरवाइज ये पाथ फंक्शन होता है, लेकिन यहाँ ये अवस्था फलन है क्योंकि ये फाइनल और इनिशियल इंटरनल एनर्जी के डिफरेंस पे, अंतर पे निर्भर कर रहा है। इतनी बात क्लियर है, बात समझ में आ गई? तो हमने ठीक है, एक प्रोसेस और हो गया, चलो रुद्रोष्म प्रक्रम और देखें चक्रीय प्रक्रम। तो चक्रीय मतलब भाई तुम ए पॉइंट से चले, फिर आपने सिस्टम दूसरी अवस्था में आया बी, फिर आया सी, फिर आया डी, लेकिन वापस ए पे ही पहुँच गया। तो भाई यहाँ आंतरिक ऊर्जा बढ़ी बढ़ी तो यहाँ घटी घटी बराबर हो जाएगा, यहाँ घटी घटी तो यहाँ बढ़ी बढ़ी, क्योंकि आए तो वही। तो चक्रीय प्रक्रम मतलब तंत्र की प्रारंभिक व अंतिम अवस्था प्रारंभिक व अंतिम स्थिति समान होती है। अवस्था नहीं कह के स्थिति कह देती हूँ, अवस्था भी कह दो, एक ही बात है। पॉइंट सेम होगा उसका, ए से चले तो ए पर ही आए, तो हम कहेंगे फिर इस पॉइंट पे चले तो फिर इंटरनल एनर्जी चेंज तो जीरो होगी, है ना। चक्रीय प्रक्रम में आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन वापस कितना हो गया, जीरो, क्योंकि यहाँ जो आंतरिक ऊर्जा थी तो तुम घूम फिर के भले E two E three E four करके आए तो यही हो ना, तो डिफरेंस कितना आएगा, जीरो। वापस आंतरिक ऊर्जा उतनी हो गई जितनी पहले थी, ठीक है। तो हम कहेंगे डेल्टा ई जीरो। अब तो आप फ्लोट लगा लो, तो delta E equals to Q plus W, तो आपका डेल्टा ई कितना हो गया, तो हम कहेंगे भाई अगर साइक्लिक प्रोसेस है, साइक्लिक प्रोसेस में हुआ क्या, तो हम कहेंगे इनिशियल और फाइनल स्टेट क्या हो गया, सेम हो गया। तो भाई साइक्लिक प्रोसेस में अगर आंतरिक बिंदु और प्रारंभिक बिंदु क्या हो गया, सेम हो गया, तो आपका डेल्टा यू या डेल्टा ई कितना हो गया, जीरो, ठीक है। तो अब करें क्या, तो अब हम कहेंगे Q equals to minus W, पहले भी तो आया था ऐसी सिचुएशन, ठीक है, कोई डाउट नहीं आता। नेक्स्ट, आइसोबारिक प्रोसेस, समदाबी, आइसोबारिक समदाबी प्रक्रम मतलब प्रेशर कांस्टेंट है ना, समदाबी प्रक्रम मतलब एट कांस्टेंट प्रेशर, प्रेशर ही तो कांस्टेंट है। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स में कोई दिक्कत नहीं। Delta E equals to Q plus W, है ना। तंत्र एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बदलता है, लेकिन दाब जो है वो स्थिर रहता है। तो भाई हम केमिस्ट्री में जितनी भी रिएक्शंस पढ़ते हैं ना, जनरली सारी केमिकल रिएक्शंस खुले पात्र में होती, तो प्रेशर तो कांस्टेंट रहता है। तो अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो हम कहेंगे ठीक है, समदाबी प्रक्रम बोलने में आता है कि हाँ क्या है इसका, तो क्या ही काम है, कुछ हुआ ही नहीं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है, सारे प्रोसेस इसी पे ही होते हैं, प्रेशर आपका कांस्टेंट है, ठीक है। अब देखो आपको ग्राफ दे दिया थर्मोडायनामिक प्रोसेस के, थर्मोडायनामिक प्रोसेस के ग्राफ प्रेशर और वॉल्यूम के बीच में, ठीक है। अब देखो अगर मैं इस पॉइंट को पकड़ लूं, है ना, मैं एक पर्टिकुलर पॉइंट पकड़ लेती हूँ, मान लो मैंने ये वाला पॉइंट पकड़ लिया ये, ठीक, तो मुझे लग रहा है यहाँ पे दाब स्थिर है, तो यहाँ दाब स्थिर है मतलब तंत्र, तंत्र आपके इस आयतन से इस आयतन में तो गया है ना, लेकिन प्रेशर कांस्टेंट है, तो मैं कहूँगी ये प्रेशर या ये प्रक्रम कौन सा है, समदाबी प्रक्रम, प्रेशर कांस्टेंट। अब मैं कहूँ ये वाला देखो, ये पॉइंट यहाँ, यहाँ क्या हुआ, तो तुम कहोगे यहाँ यहाँ क्या हुआ, यहाँ प्रेशर पहले तो P1 था, बाद में प्रेशर कितना है, P2 है, लेकिन वॉल्यूम कांस्टेंट है, आयतन तो सेम ही रहा। यहाँ गए तो क्या था, पहले P2 था तो P2 ही, लेकिन वॉल्यूम V1 था तो V2 हुआ, तो दाब कांस्टेंट। यहाँ आप कह रहे हो नहीं, दाब तो बदला, पहले दाब P1 था, बाद में दाब P2 हुआ, ठीक है, है ना। तो मैं कहूँगी हाँ चलो प्रेशर जो है वो चेंज हो रहा है, ये P1 है, ये P2 है, प्रेशर बदला, ठीक है, लेकिन आयतन क्या है, सेम है ना। यहाँ जो वॉल्यूम था पहले, बाद में यहाँ वॉल्यूम सेम ही, तो ये मेरा सम आयतनिक प्रक्रम है, सम आयतनिक प्रक्रम, आयतन समान है। ये क्या है, तो ये समदाबी प्रक्रम है। और यहाँ तो मैं कहूँगी पी भी कांस्टेंट है, है ना, दाब ज़्यादा था, देखो पहला वाला ग्राफ चाहे दूसरा ग्राफ तो एक जैसे ही, दाब ज़्यादा था तो आयतन कम है, फिर दाब कम हुआ तो आयतन ज़्यादा हो गया, तो ये क्या होता है, तो ये टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो ये समतापी प्रक्रम है, यहाँ पीवी कांस्टेंट है, है ना। प्रेशर बढ़ेगा तो वॉल्यूम घटेगा और वॉल्यूम बढ़ेगा तो प्रेशर घटेगा, ऐसे समतापी। तो तुम्हें लगा ये भी तो समतापी होना चाहिए, लेकिन जो आपका एडियाबैटिक प्रोसेस होता है, रुद्रोष्म प्रक्रम होता है, वो और स्टेप होता है, मतलब और नीचे आता है, उसकी ढाल ज़्यादा होती है, है ना। तो ये फिलहाल याद रखोगे, बाद में जब आएगा तो बताऊंगी। यहाँ पीवी कांस्टेंट होता है, यहाँ पीवी की पावर गामा कांस्टेंट होता है अगर ये रुद्रोष्म प्रक्रम है ना। तो जैसे मैथ्स वालों के लिए तो ये प्रूफ हो जाएगा आगे, बायो वालों को थोड़ा याद रखना है भी समतापी प्रक्रम से ज़्यादा डीप में ना स्टिप ग्राफ आता है, इसका थोड़ा और नीचे आता है, पीवी की पावर गामा कांस्टेंट, और गामा की वैल्यू एक से ज़्यादा होती है, ढाल बड़ी करनी पड़ेगी इसलिए, ठीक है, याद रखना है इसको। तो हम कहेंगे चलो ग्राफ भी क्लियर है, यहाँ प्रेशर कांस्टेंट था, यहाँ वॉल्यूम कांस्टेंट था, यहाँ पीवी दोनों चेंज हो रहे हैं, इसका मतलब टेम्परेचर कांस्टेंट है, है ना। और ये और स्टेप हो गया तो फिर रुद्रोष्म प्रक्रम हो गया, दिक्कत क्या है, ठीक है। तो हम कहेंगे हाँ चलो पांच के पांच प्रोसेस थे, हमने एक पढ़ लिया। देखो एडियाबैटिक प्रोसेस का स्लोप यानी टेन थीटा आइसोथर्मल से ज़्यादा होगा, थोड़ा नीचे बनाना है उसको, ठीक है। अब देखो पीवी की पावर एन लिया है, गामा नहीं लिया, एन लिया है। अगर एन का मान जीरो है तो किसी की पावर जीरो क्या हो गया, जीरो वन हो गया, तो वी की पावर जीरो, एन जीरो है ना, मतलब वी की पावर जीरो, तो वी की पावर जीरो कितना हो गया, वन, तो पी क्या हो गया, कांस्टेंट। तो ये तब होगा प्रेशर कांस्टेंट, मतलब समदाबी प्रक्रम, सही कह रही हूँ, पी कांस्टेंट हो गया ना, पी कांस्टेंट मतलब समदाबी प्रक्रम। अब एन का मान वन कर दो तो पीवी कांस्टेंट, तो पीवी कांस्टेंट मतलब सम स्थिर ताप पे, पढ़ा तो था आपने Boyle's law, at constant temperature pressure inversely proportional to volume, P proportional to one upon V, है ना। तो समतापी, ताप सेम होगा तो पीवी कांस्टेंट होता है।
अब ये मैंने तुम्हें अभी बताया, अगर एन का मान गामा है, गामा हमेशा एक से बड़ा होता है। अब गामा आगे पढ़ेंगे अपन CP upon CV. CP क्या बोलेंगे, स्थिर दाब पर ऊष्माधारिता, और सीवी स्थिर आयतन पर ऊष्माधारिता, मतलब सीपी बड़ा होता है, सीवी छोटा होता है, सब आगे डिटेल में पढ़ेंगे। तो फिर गामा की वैल्यू एक से तो ज्यादा होगी, तभी तो वो मैंने और स्टेप बनाया था, ग्राफ नीचे बनाया था उसका। तो पीवी की पावर गामा कांस्टेंट, तो हम कहेंगे हाँ ये तब होगा जब प्रक्रम कौन सा है, रुद्रोष्म प्रक्रम है, ठीक है। अब एन की वैल्यू इन्फिनिटी कर दो तो v की पावर क्या हो गया, इन्फिनिटी हो गया, तो आयतन जो है वो कांस्टेंट हो जाएगा, यानी यहाँ पे आपका सम आयतनिक प्रक्रम हो जाएगा। क्लियर? बहुत सारी चीजें सिखाई आज, ऊष्मा गति का प्रथम नियम अच्छे से सिखा दिया, उसके न्यूमेरिकल करा दिए, थर्मोडायनामिक प्रोसेस करा दी, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चंस देख लो, अभी तक यहाँ पे हो तो लाइक कर देना, भूल जाते हो इसलिए पहले ही बता देती हूँ, एक लाइक तो बनता है, ठीक है। अब देखो, 100 कैलोरी ऊष्मा के द्वारा आदर्श गैस के समतापी प्रसार में किया गया कार्य है। फटाफट दिमाग लगा लो, सोचो, समतापी आते ही एक दिमाग में चीज बैठ जानी चाहिए। समतापी मतलब ताप तो बदला ही नहीं, तो गैस को तो कोई मजा नहीं आया कि उसी टेम्परेचर पे जी रहे, तो उसी टेम्परेचर पे जी रहे हो तो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन जीरो, तो फिर फ्लोट लगा लो, delta E equals to Q plus W, delta E zero है तो Q equals to minus W, ठीक है। अब प्रसार में किया गया कार्य, ठीक है, वर्क डन जो है वो है ही सही। 100 कैलोरी ऊष्मा तुमने दी है तो तुमने ऊष्मा दे दी 100, लेकिन आपने वर्क डन प्रसार में किया गया कार्य माइनस डब्ल्यू ही तो है, तो मुझे माइनस डब्ल्यू ही निकालना है, वो कह रहा है माइनस डब्ल्यू निकालो, प्रसार में किया गया कार्य क्या होता है माइनस डब्ल्यू, तो फिर तुम्हें वापस और माइनस करने की जरूरत नहीं। लेकिन वो 100 कैलोरी है, जूल में कन्वर्ट करो, 4.184 है ना, ये जूल में आ जाएगा, तो मल्टीप्लाई कर लो तो कितना हो गया 418, हाँ 418.4। क्लियर, बात समझ में आ गई? आगे बढ़े, नेक्स्ट देखो, ताप तथा आयतन नहीं है। अब मुझे बताओ ताप टेम्परेचर, मैंने तुम्हें इतनी बार बताया बोर्ड है इसका टेम्परेचर बराबर है, अब मैं इसको आधा कर दूं, मात्रा आधी कर दूं, तो ताप में क्या परिवर्तन होगा? तो तुम कहोगे ताप तो वही रहेगा, ताप का मात्रा से क्या लेना देना, ताप का मात्रा से लेना देना नहीं है, यानी ये मात्रा स्वतंत्र है, गहन है। लेकिन ये पूछा है कि नहीं है, तो ये गहन तो है, विस्तीर्ण नहीं है, ठीक है। तो पहला आंसर तो विस्तीर्ण होना चाहिए, और आयतन तो आयतन तो है ही मात्रा, एक लीटर की अमाउंट अलग है, दो लीटर की अमाउंट अलग है, तो आयतन तो मात्रा आश्रित है, है ना, मतलब वो विस्तीर्ण है, और नहीं है तो वो गहन नहीं है। तो यहाँ आंसर आपका ये बैठेगा, है ना। थोड़ा कंफ्यूजिंग है, थोड़ा ध्यान रखा करो इस तरह के क्वेश्चन में। है अपन तो मुश्किल तो है निकालते, फिर वो है नहीं पूछा, वो पूछा नहीं है, और वो भी दो दो, तो फिर दिमाग लगाना।
Q बराबर माइनस डब्ल्यू सही नहीं है। अब ये क्या मुसीबत है भाई, समतापी प्रक्रम के लिए क्या होता है, डेल्टा ई जीरो होता है, है ना। अगर समतापी है तो डेल्टा ई कितना हो गया, जीरो। हमारा फॉर्मूला क्या था, delta E equals to Q plus W, तो क्यू और माइनस डब्ल्यू ये तो सही लग रहा है। फिर चक्रीय प्रक्रम में भी तो डेल्टा ई जीरो होता है, अगर घूम फिर के वहीं आए तो फिर आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन थोड़ा ना आएगा। आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन क्या है, तो प्रसार कर दो गैस का या कुछ डाउन कर दो उसको, वापस वहीं आ गए तो फिर तो कोई मतलब नहीं है। तो चक्रीय प्रक्रम में भी आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन जीरो है, तो ये कंडीशन तो इस पर भी अप्लाई हो जाएगी, तो दोनों ही सही हो जाएंगे। रुद्धोष्म में तो क्यू ही जीरो हो जाता है, तो यहाँ क्यू तो आना ही नहीं चाहिए था। नेक्स्ट देखो, आदर्श गैस का तापमान किस प्रक्रम में बढ़ता है? और मुझे एक चीज बताओ, ताप बढ़ रहा है तो समतापी तो मत बोलो, कम से कम खुद ही कह रहे हो ताप बढ़ रहा है तो समतापी कैसे हो, समतापी नहीं। अब देखो इसका थोड़ा आइडिया बताती हूँ, है ना, ये जूल थॉम्सन इफेक्ट पे बेस्ड है। ताप बढ़ रहा है मतलब गैस गर्म हो रही है। अब तुम सोचो मैं हीट सप्लाई नहीं कर रही हूँ, मतलब मेरे पास एक रूम है, ठीक है, एसी नहीं चल रहा, नॉर्मल मेरे पास एक रूम है, ठीक है, और यहाँ लोग बैठे, बाहर ना तो गर्मी है ना सर्दी है, बाहर की हीट मेरे रूम में तो नहीं आ रही है, तो उनको ठीक है सब लोग बैठे। अब मैं कहूँ नहीं मुझे रूम का टेम्परेचर बढ़ाना है, कैसे बढ़ाओ, हीटर चला दो कि नहीं, हीटर नहीं चलाना, हीट तो देनी ही नहीं है, बाहर से हीट मुझे देनी ही नहीं है। तो तुम कहो अच्छा बाहर से हीट नहीं दोगे और मैं यहाँ पे गर्मी कैसे बढ़ाऊँ, पॉसिबल कैसे, दिमाग लगाओ, है ना। ये चीज़ें जो है ना अगर तुम डेली लाइफ में नहीं बैठाओगे ना तो रट रट के तुम्हारा दिमाग खराब हो जाएगा, नहीं बैठेंगी। डेली लाइफ में बिठाओ कि मेरे पास रूम है, इसमें पाँच लोग या दस लोग बैठे, मैं बाहर से हीट ना अपने रूम में नहीं देने वाली, ना मैं एसी चलाऊंगी, ना मैं हीटर चलाऊंगी, ना मैं कूलर चलाऊंगी, कुछ नहीं, लेकिन मुझे कमरे का ताप बढ़ाना है, कैसे पॉसिबल है? तो सोचो अगर मेरे कमरे में पांच लोग बैठे, दस लोग बैठे, मैं अचानक से बीस लोग और भर देती हूँ, लो बैठ जाओ, तो तुम कहो ना ये क्या हुआ, आप तो लोगों को बढ़ाए जा रहे हो। अब मैं लोगों को बढ़ाते जाऊंगी, बढ़ाते जाऊंगी, बढ़ाते जाऊंगी तो क्या होगा, सफोकेशन। क्लास में तुम्हें लग रहा होगा ना बहुत बार गर्मियों में सफोकेशन ज़्यादा होता है, रूम बंद होता है, अपन खिड़की दरवाजे खोल देते हैं, दम घुट रहा है, लोग बढ़ गए, है ना। वैसे के वैसे अगर मैं गैस को बढ़ाए जाऊं, बढ़ाए जाऊं, बढ़ाए जाऊं, तो अगर मैं जितना संपीड़न करूंगी ना, गैस उतनी गर्म हो जाएगी। आए बात समझ, गैस भरते जाओ, भरते जाओ, भरते, एक प्रॉपर क्या होगा, गैस की खुद की भी तो एनर्जी है ना, काइनेटिक एनर्जी है ना। तो अगर जितनी ज़्यादा गैस होगी तो गतिज ऊर्जा बढ़ेगी, ताप अपने आप क्या होगा, बढ़ेगा। बाहर से मैं हीट सप्लाई नहीं कर रही। आगे बात समझ में, तो अगर मैं लोग बढ़ा दूंगी तो तुम कहोगे हाँ गर्मी तो बढ़ जाएगी। पांच लोग जहाँ बैठने की जगह थी, यहाँ दस लोग थी, आपने वहाँ सौ लोग बिठा दिए और दरवाजे सारे बंद कर दिए, तो गर्मी बढ़नी। तो लोग बढ़ा दिए मतलब गैस के अणुओं को मैं पास पास लाई हूँ, फैलने नहीं दिया है ना। तो तुम कहोगे हाँ आदर्श गैस का ताप मैं बढ़ा सकती हूँ।
समतापी में तो होगा नहीं, ताप कांस्टेंट रहेगा। तो अगर मैं रुद्रोष्म संपीड़न कर दूं, अणुओं को पास पास लाऊं तो हीट बढ़ जाएगी, गर्मी बढ़ जाएगी, ताप बढ़ जाएगा। ठीक है, आगे देखो, उत्क्रमणीय प्रक्रम के लिए कौन सा कथन सही है? एक पद में होता है तो एक झटके में होने वाला तो इरिवर्सिबल था ना, पहले वी वन था बाद में we to. यहाँ तो हम कहेंगे नहीं थोड़ा सा जाएंगे फिर पीछे आएंगे, है ना, गए थोड़ा ज्यादा आगे थे आए थोड़ा पीछे कम, मतलब ड्राइविंग फोर्स थोड़ा सा ज्यादा होता है, विरोधी बल पीछे होता है। तो हम गाड़ी तो चलाएंगे पर हम एक बार में नहीं यूं करके चलाएंगे, हम थोड़ी आगे लेंगे फिर बैक लेंगे, फिर थोड़ी आगे लेंगे फिर बैक लेंगे, फिर आगे लेंगे फिर बैक लेंगे, तो पहुंच तो जाएंगे। लेकिन जहां हम दस मिनट में पहुंच सकते थे वहां हम दो चार छः घंटे में पहुंचेंगे। तो एक पद में नहीं होता, बहुत सारे स्टेप्स में होता है, है ना। कार्यकारी बल और विरोधी बल में अंतर बहुत ज्यादा थोड़ा ना होता है, बहुत कम होता है। चले तो हम थोड़ा सा आगे और थोड़ा और पीछे आगे, तो थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है। ठीक है, न्यूनतम कार्य नहीं, इतने झटके लेंगे तो काम बहुत ज्यादा करना पड़ता है। तो इनमें से तो कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है, सारे गलत है। नेक्स्ट देखो, क्यू और डब्ल्यू बता दें, हीट और वर्क दोनों क्या है, पथ फलन है, अवस्था फलन नहीं है। स्पेसिफिक केसेस की बात अलग है, अदरवाइज दोनों पथ फलन है, पाथ फंक्शन है। फिर एक सिस्टम 300 जूल काम करता है और एनर्जी में उसको 100 कैलोरी दे रही हूं, तो 100 कैलोरी एनर्जी दे रही हूं, मतलब मैं उसको 100 इंटू लगभग लिख दूं तो 4.2 जूल, इतनी एनर्जी मैं उसको दे रही हूं, है ना। और तंत्र द्वारा किया गया कार्य, तंत्र काम तो कर रहा है तो माइनस होगा ना, तो delta E equals to Q plus W. तो हीट तो तुमने सिस्टम को दी, जब उसे 100 कैलोरी ऊष्मा देते हैं मतलब ये कितना है, 420 है, है ना। तो 420 कैलोरी तो मैंने दी, तो प्लस 300 उसने काम कर लिया, तब भी 420 का खाना खा के 300 का ही काम किया तो 120 तो उसकी बढ़ी ना, तो 120 एनर्जी उसकी बढ़ जाएगी, 120 जूल एनर्जी बढ़ गई। ठीक है, फिर एक तंत्र की आंतरिक ऊर्जा E1 है, 450 जूल ऊष्मा बाहर ले ली, लो भाई आपने सिस्टम से हीट बाहर खींच दी तो मैं प्लस कैसे कर सकती हूँ, माइनस करना पड़ेगा। और 600 जूल सिस्टम पे काम हुआ तो W तो प्लस का हो गया, अंतिम आंतरिक ऊर्जा होगी। तो मेरा फॉर्मूला तो ये है, delta E equals to Q plus W. Delta E होता है E two minus E one, Q कितना है माइनस का साढ़े चार सौ, डब्ल्यू कितना है छः सौ। तो ई टू पूछा है ना, तो ई वन उधर चला गया तो ई वन तो प्लस का हो गया, और एक सौ पचास और जोड़ दो, छः सौ है ना।
तो ई वन, अच्छा वो एक हज़ार पचास है क्या, तो ई वन प्लस एक सौ पचास, सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं। लाइक कर देना, लाइक कर देना, बहुत मेहनत लगती है क्वेश्चंस कराने में भी, है ना। एक किसी निकाय द्वारा आठ जूल काम किया जाता है, सिस्टम काम कर रहा है भाई, तो माइनस आठ हो गया। चालीस जूल हीट आप उसको सप्लाई कर रहे हो, आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन। अब ये तो तुम कर लो, छोटे बच्चों वाले क्वेश्चन है कि नहीं है, बोलो। Q प्लस डब्ल्यू, तो चालीस तो मैंने दी, आठ उसने काम कर लिया, तो भी बत्तीस का तो उसको फायदा ही हुआ ना। तो प्लस का बत्तीस, तंत्र की आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि, चालीस हीट मैं दे रही हूँ, काम तो भाई तू आठ ही कर रहा है, चालीस लेके आठ का काम कर रहा है, तो बत्तीस का तो फायदा हुआ ना, ऐसे सोचना है। फिर एक आदर्श गैस के उत्क्रमणीय समतापीय प्रसार के दौरान आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन। अब मुझे एक चीज बताओ, समतापी, समतापी बोल दिया ना, तो फिर मैं प्रसार और उत्क्रमणीय में दिमाग ही क्यों लगाऊं? समतापी में तो डेल्टा ही जीरो होता है ना, तो मैं माता नहीं करनी है ना, थोड़ा ये बहुत परेशान करेंगे। समतापी आते ही पकड़ लेना, अच्छा टेम्परेचर कांस्टेंट है, गैस का टेम्परेचर कांस्टेंट है तो उसकी गतिज ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं आएगा, आंतरिक ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। तो समतापी आते ही डेल्टा ई जीरो है ना, अभी इजी लग रहा है, फिर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो वहाँ गड़बड़ कर देते हो, फिर तुम्हें वो प्लस माइनस और ये सब सोचने में आ जाता है यार ये क्या होगा। ठीक है, सिंपल है, है ना। आधा चैप्टर तो तुम्हारा हो ही गया, मेन मेन कॉन्सेप्ट तुम्हारे बन गए हैं। अब अगला टॉपिक लेंगे एंथैल्पी, उसके बाद में थर्मोकेमिस्ट्री स्टार्ट हो जाएगा। तो ऐसा टेंशन मत करो, आपके एग्जाम्स है तो ये हो जाएगा, और ये स्टडी मटेरियल ही है अच्छा कोचिंग्स का, तो ये क्वेश्चंस भी कर लोगे तो आपके थोड़ी तैयारी और अच्छे से हो जाएगी। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ बच्चों लाइक कर दीजिए, कर, कर दीजिए, शेयर कर दीजिए फ्रेंड्स के साथ। शेयरिंग थोड़ी आजकल कम आ रही है, तो आपके जो भी दोस्त हैं जो NEET-JEE की तैयारी कर रहे हैं, हिंदी में स्पेशली यूट्यूब पे मटेरियल अवेलेबल कंटेंट कम है, तो ये आपको काम आएगा, हेल्प करेगा। इलेवेंथ वाले बच्चों के लिए तो एज इट इज़ बहुत यूजफुल है। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट क्लास में। Till then take care and bye bye.